श्लोक नंबर छः, वीतराग का लक्षण। उच्छिन्न दोषेण जो शब्द कहा उससे वह दोषों से रहित हैं। अब कौन कौन से दोष हैं जिनसे वह रहित हैं उनको यहाँ पे बतलाते हैं। क्षुत पिपासा जरातंक जन्मांतक भयस्मयः नारागद्वेषमोहाश्च यस्याप्तः सा प्रकीर्त्यते। अब पुनः एक एक शब्द को देखते हैं। क्षुत पिपाशा जरातंक जन्मांतक भयस्मयः ना रागद्वेष मोहाश्च यस्याप्तः सा प्रकीर्त्यते। पुनः देखें शब्दों को, शब्दों का उच्चारण भी अच्छी तरह देखें। क्षुत पिपाशा जरातंक जन्मांतक भयस्मयः नारागद्वेष मोहाश्च यस्याप्तः सा प्रकीर्त्यते। यस्य जिसके, क्षुत अर्थात क्षुधा भूख, पिपाशा अर्थात प्यास, जरा बुढ़ापा, अंतक अर्थात रो, आतंक अर्थात रोग, जन्म अर्थात जन्म, अंतक अर्थात मृत्यु, भय अर्थात भय, स्मय मतलब गर्व, घमंड, मद भी उसे कहते हैं। राग द्वेष मोह, राग द्वेष मोह च और च शब्द से क्या क्या लेना है? चिंता, अरति, निद्रा, निद्रा, विस्मय, शोक, स्वेद अर्थात पसीना और खेद अर्थात दुख। ये टोटल यहाँ पर अट्ठारह प्रकार के दोष हैं। इन अट्ठारह दोषों से जो रहत हैं, रहित हो गए हैं, उनका नाम वीतराग है। मुख्यतया तो वीतराग शब्द में ही राग से जो रहित हैं वे वीतराग हो गए, लेकिन राग के साथ साथ और भी दोष उनके अब नहीं रहे। उन दोषों को यहाँ पर विस्तार से आपके सामने बतलाया।
अर्थ देखते हैं। जो भूख अर्थात अब उन्हें भूख नहीं लगती। अरिहंत भगवान श्रीमद जिनेंद्र महास्वामी कैसे हैं? तो वह उनको भूख नहीं लगती, अर्थात वे प्रसाद आदि ग्रहण नहीं करते। फिर प्यास, उनको किसी भी प्रकार की प्यास नहीं सताती। बुढ़ापा, उनका बुढ़ापा नहीं आता। केवल ज्ञान के बाद उनके शरीर में किसी भी प्रकार के परिवर्तन नहीं होते और वह शरीर एज it is बना रहता है, उसमें किसी भी प्रकार का डेप्रिसिएशन नहीं होता, इसलिए वह शरीर एकदम जैसा था वैसा बना रहता है। यदि किसी जीव को आठ वर्ष अंतर मुहूर्त में केवल ज्ञान हो जाए तो जीवन पर्यंत उन केवली भगवंत का वह शरीर आठ वर्ष के बालक के समान बना रहता है। रोग, उनके शरीर में कोई रोग नहीं होता, उनका शरीर परमौदारिक दिव्य भव्य शरीर होता है जिसमें निगोदिया जीवों का अभाव होता है। उसमें निगोदिया जीव नहीं होते। निगोदिया जीवों का अभाव होने से वह शरीर अत्यंत निर्मल हो जाता है और निर्मल हो जाने के कारण उसमें रोग बीमारियां नहीं होती। जन्म, अब उनका पुनर्जन्म नहीं होता और वह इस अंतिम देह को छोड़ करके और साक्षात अनंत सिद्धों की श्रेणी में सिद्धालय में जाकर विराजमान हो गए। अब पुनः लौटकर कभी इस सृष्टि पर नहीं आएंगे, न ही वे कभी अवतार लेंगे, न ही वे किसी रूप में इस संसार में लौटकर आएंगे। मरण, उनकी मरण नहीं होता। अब इस पर्याय का जो उनका छूटना है वह एक प्रकार से मुक्ति है, मोक्ष है, वह मरण नहीं है। भय, उन्हें किसी भी प्रकार का कोई डर नहीं होता, ना ही वे कभी किसी को डराते हैं और ना ही कोई उनसे डरे और ना ही वे स्वयं किसी के माध्यम से डरते हैं। फिर गर्व, मद, घमंड, ये सब क्या है? ये सब मान कषाय के कारण होते हैं। मान कषाय के कारण ऐसा जो परिणाम है वह उनके नहीं होता। फिर उसके बाद आया राग। राग मतलब अच्छा लगना, किसी भी वस्तु के प्रति यह वस्तु बड़ी अच्छी है, ये वस्तु बड़ी प्यारी है, ऐसा जो भाव है इसका नाम है राग। दूसरे नंबर पर है द्वेष। जो वस्तु बुरी लगती है, ये गड़बड़ है, ठीक नहीं, इसे कहते हैं द्वेष। फिर इसके बाद आया मोह। मोह अर्थात मम इदम, यह मेरा है, ऐसा जो भाव है वह है मोह।
च और, और क्या क्या लेना? चिंता, उन भगवान की चिंता नहीं होती। अरति, अरति अर्थात अच्छा नहीं लगना, ऐसा उनके भाव नहीं होता। निद्रा, उनको नींद नहीं आती। केवल ज्ञान के पश्चात अब वे जितने वर्षों तक, यहाँ पर आठ वर्ष अंतर्मुहूर्त कम पूर्व कोटि वर्षों तक आयु उनकी हो सकती है, उतने वर्षों तक वह बिना निद्रा के रहते हैं। फिर उसके बाद विस्मय, उनके आश्चर्य नहीं होता। फिर शोक, उनके शोक नहीं होता, किसी के जाने पर उनको विरह नहीं होता। फिर श्वेद, श्वेद मतलब पसीना, उनका शरीर अत्यंत निर्मल, पवित्र और सुंदर हो जाता है, उसमें किसी भी प्रकार का कोई पसीना नहीं आता। फिर उसके बाद खेद, खेद अर्थात दुख, उनको कोई भी दुख नहीं होता। ये अठारह दोष उन अरिहंत भगवान के जीवन में नहीं पाए जाते, इसलिए वह वीतरागी अर्थात संपूर्ण राग जिनका समाप्त हो गया है, बीत गया है, ऐसे वीतरागी भगवान ही सच्चे देव होते हैं। जिनमें इनमें से एक भी दोष दिखाई पड़ रहा है, अभी वह सच्चे भगवान नहीं है। अच्छी तरह निर्णय करना, अच्छी तरह मजबूत और दृढ़ बनना, सच्चे भगवान में ये ये दोष नहीं पाए जाते। यदि ये दोष पाए जा रहे हैं तो अभी भगवान सच्चे नहीं हैं, अभी देव सच्चे नहीं हैं, अभी कुछ गड़बड़ी बाकी है। क्यों? क्योंकि अभी वे सच्चे सर देव बने ही नहीं हैं। तो जब वे स्वयं ही शुद्ध नहीं हुए हैं, स्वयं ही राग द्वेष के अभाव को प्राप्त नहीं हुए हैं, तो वो आपका कल्याण क्या करेंगे? अर्थात उनके माध्यम से किसी भी रूप में किसी का कल्याण संभव नहीं है। इस प्रकार यह वीतरागता का लक्षण कहा गया।